जैहिंद पर दोस्तों आप सभी का माई चैनल में हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाच्चेबदे जेविटी एंट्रांस एक्जाम 2 या 23 के बारे में सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ गले की थोड़ी बैंड बजी हुई है तो ऐसे में जो थोड़ी अबाजब और डाउन रह सकती है तो आपने इस चीज़ को बिलकुल इगनोर करना है और दोस्तों मुझे उमीद है आप सभी ने जो अपनी कॉंसलिंग लिस्ट है वो देख ली होगी उसमें अपना रोल अंबर भी चेक किया होगा और आप सभी को अपनी जो कॉंसलिंग की डेटा वो भी पता लग गए होगी इसके अलाबा दोस्तों आप सभी ने बाय डाटा फोर्म भी डाउनलोड कर लिया होगा अब दोस्तों नेक्ट कोशन क्या आता है जो जो भाय डाटा फोर्म है उसको किस तरह से फिल किया जाए साथ ही साथ इसके साथ हमने कौन-कौन से अपने जो डोकुमेंट से उनको अटेश करना है तो दोस्तों आपने इस वीडियो में शुरू से लेकर रहन तक बन रहना है क्योंकि आपको इस वीडियो में ऐसी कई चीज़े भी बिताई जाएंगी जो कि आपको अभी तक पता नहीं है और वो जो चीज़े हैं वो आप सभी के लिए बहुत ही याद हेल्फुल रहेंगी तो दोस्तों आपने वीडियो को जरा सभी स्किप नहीं करना वीडियो शुरू करने से पहले शोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फोलो नहीं किया है तो सबसे पहले आपने जाके इंस्टाग्राम पर फोलो करना है क्योंकि दोस्तों अगर आपके mind में कोई question रहता है तो आप direct message के माध्यम से बहाँ पर हमसे answer ले सकते हैं Instagram ID का name भई है जो कि हमारे channel का name है HP exams with Jerry अभी दोस्तों हम देखेंगे जो आपका bio data form है उसको किस तरह से भरा जाए सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ जो bio data form है वो है हमारा सरकारी diet का सबसे पहले है merit serial number अब देखें दोस्तों जो आपकी counseling list है उमीद है आप सभी ने देख ली होगी उसमें आपका जो rank है वो क्या है जैसे माल लो आपका जो number है वो 7th number पर है ठीक है तो आपने यहाँ पर क्या फिल करना है 07 कहने का meaning यह है जो आपका counseling list में rank है वो आपने यहाँ फिल करना है आगे है marks जो आपके JVT entrance में marks है वो आपने यहाँ पर फिल करने है उसके अलाबze दोस्तों आपने अपनी counseling list है वो देखी होगी उसमें दोस्तों यहाँ पर date of counseling लिखा गया है उसमें जो आपकी date of counseling दी गई है उसमें दोस्तों जैसे आपकी counseling list है ठीक है उसमें जो last बाला ये बाला हमारा column है सबसे last बाला column है बहाँ पे आपकी counseling की date लिखी गई है तो आपने बहुत जो data यहाँ पे fill कर देनी है आगे आते हैं दोस्तों district to which belong आप कौन कौन सी जो district है उससे बिलोंग करते हो जैसे कोई जो candidate है उनना से बिलोंग करते है वो यहाँ पे fill करेगा उनना उसके अलावब डी एलेट रोल लंबर आपने जो अपना JVT entrance का रोल लंबर है वो यहाँ पे fill करना है उसके अलावब दोस्तों category and sub category अब सबसे बहला दोस्तों मैं आपको बिता दूं category के document के बारे में बात करेंगे SC का certificate OBC का certificate जो हमारी ST का category है उसका certificate लेकिन बहुत सारे है ऐसे candidates है जो कि यह बाला question भी पूछते हैं कि जो general category का certificate को हम किस तरह से बन बाए तो दोस्तों मैं आपको clear कर दूँ general का क्या मीनिंग होता है सामान्य जो की सामान्य है ठीक दोस्तों तो जो general category है उसका कोई भी कास्ट certificate नहीं बनता इसके लावब अगर आपका EWS में name है तो आपको certificate बनबाना पड़ेगा साथ ही साथ दोस्तों आपको यह चीज़ पता लग गई होगी आपने इस चीज़ में confused नहीं होना है कि हम general category से बिलोंग करते हैं और हमने कौन सा यहाँ पर फिल करेगा लिखेगा SC और ब्रैकेट में लिख देगा BPL ठीक है यहाँ पर क्या हो गया SC होगी आपकी category उसके लावब जो आपकी सब category है वो होगी BPL ठीक है उसके लावब दोस्तों मान लो कोई ऐसा गेंडरेट है जो की SC है और बाडव freedom fighter है तो वो यहाँ पर SC लिखेगा और ब्रैकेट में लिखेगा word of freedom fighter ठीक है अगर कोई ऐसा गेंडरेट है जो की STBPL है सबसे पहले अपनी जो category है वो लिखेगा ST bracket में अपनी सब category लिखेगा ठीक है दोस्तों तो मुझे उमीद है जो चीजे वो आपके माइंड में आगे होगी आगे दोस्तों नेम ओफ candidate आपने अपना जो नेम है वो यहाँ पर फिल करना है आगे आपने पिता जी का नेम यहाँ पर फिल करना है आपने जो अमारा six सब्सक्राइब करना है तो उसके बाद दोस्तों आपने सबसे उपर रखना है उसके बाद आपने जो क्यारा है वो कौन-कौन से डोकुमेंट्स रखाना है जो यहां पर where they are c को यहां पर अटेशट करने है सेकें नंबर पर दोस्तों हमारा तैन प्लस टू सैटिकेट अगर मैंने आपको पहले पिताया था कोई ऐसा जिसका अभी प्लस टू जिसकी अभी रिसेंटली कम्प्लीट हुई है और उसका उरिजिनल नहीं आया है तो वह अपनी इंटरनेट को पी ले जा सकता है इंटरनेट से मार्कशीट डॉनलोड करके ले जा सकता है और उसको जहां से उसने प्लस टू कंप्लीट करी है उस प्रिंसिपल से उसने अटेश्टेड करवाना है ठीक है दोस्तों और आपका सभसे लास्ट में सा जो सैट्पिकेट होगा तो मैं आपको बसे प्सक्राइब यहां पर जाओंगा आपने एक दो पास्बोर्ट साइच फोटो भी ले के चलना है ठीक है केई बाद जो जरूरत है वो बहाँ पर पढ़ याती है साथ साथ दोस्तों आपने जो अपना आधार कार्ड है उसकी भी फोटो कोपी लेके जानी है ठीक है अगर आपके पास ग्रेजुएशन का सेटिफिकेट है तो आपने उसको भी अपने साथ ही लेके जा इसके एंड़ जिसके 700 में से 325 नंबर थे ठीक है तो वो क्या फिल करें और यहां पर माक्स में उत्य प्र्डेज में 225 उसके बाद दोस्तों बहुने है वो यहाँ पे फिल कर देनी है है अब देखेए दो अभी सबाछ्रे में से इंप्रोटेंट पार्ड जिसमें कि maximum जो candidates है वो confused होते है जो diet है उसको हमने by data form में order में किस तरह से fill करना है तो दोस्तों आपने यहां से जो चीज़े हैं वो अच्छे से समझनी है ठीक है दोस्तों आपने यहां पर जो वीडियो है उसको अच्छे से समझना है तो दोस्तों यहां पर हमें serial number दिए गया है जहां पर दिए गया है name of diet हिमाचल की 12 districts है और हर एक डिस्टिक में एक diet है ठीक है सरकारी diet है उसके लावब दोस्तों यहां पर जो हमने order अपनी preference के according भरना है अब देखिए दोस्तों यह जो order है उसको किस तरह से fill करे मैं आपको बताऊंगा मालो जहां पर लिखा है बिलासपूर में आपकी diet वरने के तरीके अब हो दो तिन है सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ मालो आपको जो पहली diet है वो मंडी चाहिए आप मंडी डिस्टिक से बिलोंग करते हो आपके चाहते हो कि जो मैंने पहली preference है वो मंडी डिस्टिक को देनी है तो आपने क्या करना यहाँ पे 8 number लिखा हुआ है तो आपने यहाँ पे 8 number फिल कर देना फर्स्ट यह कोलम है उसमें 8 number फिल कर देना है ठीक है दोस्तों जो आप ऐसा भी कर सकते हो जो आपकी यह मंडी लिखा हुआ है यहाँ पे 8 number पे तो आप वहाँ पे दोस्तों 1 भी लिख सकते हो क्या पता आ लाग रहा है यह जो हमारी मंडी दिश्टिक है इसको ë ने फर्श्ट प्रैफरेंस दी है लेकिन मेरी आपको क्या सब्सक्राइब फ्रेफेरस्ट कर नहीं देखिए दोस्तों मैं यह चीज़ के रहा हूँ कि तो आपने क्या करना है आपने यहां पर serial number 1 डाला है और इदर लिख देना है mondi के दोस्तों आपने यहां पर लिख दिया जो कि Monday District से belong करता है और भे चाहता है कि मेरी जो पहली डाइट है वो मंदी district में ही मिले ठीक तो उसको जो बाइट Attention है कि तरह से मनले करना है तो यहाँ an is order इस तरह कर सकता है यहाँ पर हो जो 시 would सकता है यहाँ पे उसने Surrey नमबर यो डाला है है यो उसने या लिखना ठीक है दोस्तों तो यहाँ पर मुझे उम्मीद है आपको जो चीज़े वो clear हो गई होंगी मैं आपको बता दूँ आपने कम से कम सार से लेकर आठ जो डाइट्स है उनके नेम फिल करके आने हैं और बहुत सारे ऐसे केंडियेट्स हैं लगादर questioning कर रहे हैं कि हमने कौन सा जो clear हो गई होंगी आपको यहाँ पर पता लग गया है कि आपने किस तरह से जो डाइट का नेम है वो order के according जो अपनी preference है उसके बना है उसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पर देनी है जब आपकी counseling है उसके बाद दोस्तों आपने जो अपने signature है यहाँ पर कर देने है ठीक है अभी हम आते है दोस्तों private जो अमारा private बाल वाइड़ डाइट फो में उसकी तरफ यहाँ तक आप सभी को पताए किस तरह से हमने जहाँ पर जो detail है वो फिल करनी है अभी देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है जहाँ पर जो हमारी diets है उनका जो names है वो बड़े बड़े दि है माला कोई ऐसा candidate है जिसको जो sbn college थाई 8 नंबर वाला तो उसने जो अपनी first preference है यहाँ पर सीरे नंबर डाल लेना उस पर लिखना 8 दूसरा माला उसको रमेचबरी college चाहिए तो उसने second number पर क्या लिख लेना फर्स नंबर पर यह हमारा रमेचबरी तीसरा उसको चाहिए DD तो उसने third number पर क्या लिख देना जो इसका सीरे नंबर है DDM का उसने वह लिख देना है माला उसको फोस नंबर पर कौन सा college चाहिए शांती college of education जे हमारे घर के ने जी college है तो वह क्या करेगा दोस्तों अगर उसको शांती वाला college चाहिए तो जो अगली preference है माला फोस नंबर वाली preference है उसमें क्या लिखेगा number 14 तो इसी तरह से आपने fill करना है ठीक है दोस्तों अभी मैंने आपको कुछ और चीज़े बिताए है मैं आपको ऐसी चीज़े बिताऊंगा जो कि आपको अभी तक पता नहीं है अब देखिए दोस्तों मालो जब आपने अपना जो application form है उ PPL का जो भी certificate है उसको ले के जाना है और बहां पर जो official है उसको दोस्तों मैं आपको बता दूँ accept कर सकते हैं ठीक है मैं यह नहीं कहा रहा कि 100% करेंगे लेकिन 80% chances है उनके जो officers है वो उसको attested कर देंगे और उसको accept कर लेंगे तो आपको जो कोटे का फाइदा है वो मिल जा है वो 100% लेके जाना है उसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूँ अगर आपको private diet मिलती है यहां पर सारी जो यहां पर हमारी diet से जो private diet से उनके name लिखे हुए मैं आपको बता दूँ आपने minimum जो 15 डाइट से यह 15 colleges है जो private 15 colleges है उनके name यहां पर लिखके आने है उनको द 27,500 लगने है अगर आपको non-subsidire मिलते है 27,500 लगने है जहां पर मैं only tuition fees की बात कर रहा हूं ठीक है दोस्तों उसके लावा दोस्तों आपको जो advanced tuition fees है कॉंसलिंग के दोरान कॉंसलिंग में कौन कॉंसी जो fee से आपको नहीं जम्मा करवाने है अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आप college में बहां पर बात करके या कॉंसलिंग बालों से बात करके जो चीज़ा बहुता सकते हैं ऐसा नहीं है कि बहुत यादा stickness होगी ठीक है दोस्तों अगर आप यह चीज मान के चले हो कि वह आपको खाने पढ़ेंगे तो दोस्तों ऐसा बिलकुल भी नहीं है जो आपके HPVC की कॉंसलिंग रहती है उनको दो भी पता है पता है कि यह बच्चे आफ्टा फ्लस टु आ रहे हैं और इतनी चीज़ए पता नहीं होती है तो एपने उनके डिसकस करना को सिलूशन पताादेंगे उनको मिलते हैं किसी अगली वीडियो में जैहिं जैबारत जैहिं मचल